Hello everyone, welcome to competition career point. आज का टॉपिक है भारत जैव विविधता पुरस्कार 2021। ओके, आ, इस टॉपिक से कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे, तो सेशन को शुरू से अंत तक देखिए। सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है। यह जैव विविधता दिवस जो 22 मई को मनाया जाता है और ये इसका मनाने का वजह क्या है। तो संयुक्त राष्ट्र ने जैव विविधता के मुद्दों की समझ और जागरूकता बढ़ाने के लिए 22 मई को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस घोषित किया है। सबसे इंपॉर्टेंट हम लोग जान लेते हैं इसका एक यहाँ से भी इंपॉर्टेंट प्रश्न बनते हैं कि वर्ष 2021 में अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस का थीम क्या है। तो जो थीम है, हम समाधान का हिस्सा हैं। क्या है? हम समाधान का हिस्सा हैं, यानी कहने मतलब we are part of the solution. बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ये एग्जाम में तो 100% आएगा। अब देखिए, जो ये दिवस मनाया गया है उसी दिवस के दिन कुछ अवार्ड दिए गए हैं। इंडियन बायो biodiversity अवार्ड 2021 में प्रदान किए गए हैं। आइए जान लेते हैं कौन-कौन से, कौन-कौन इनके विनर हैं। सबसे पहले विनर हैं कृषि एवं पारिस्थितिक विकास संस्थान यानी K R A P A V I S ने जैविक संसाधनों के सतत उपयोग श्रेणी के तहत यह पुरस्कार जीता। दूसरे नंबर पर है साजी एन एम, यानी जिन्हें केरल का ट्यूबरमैन भी कहा जाता है। इन्होंने पालतू प्रजातियों के संरक्षण की व्यक्तिगत श्रेणी में यह पुरस्कार जीते हैं। नेक्स्ट थर्ड नंबर पर है नागालैंड में खोनोमा प्राकृतिक संरक्षण और ट्रेगोपन अभयारण्य। अगर ये भी पूछा जा सकता है ना, ये पूछा जा सकता है आपको एम सी, अ, अ, कि ये अभयारण्य कहाँ पर है, खोनोमा प्राकृतिक संरक्षण और ट्रेगोपन अभयारण्य कहाँ पर है, तो आपको बताना होगा नागालैंड में। तो ये, ये जो अभयारण्य है ना, ये बायोडायवर्सिटी अवार्ड भी जीता है, जैविक संसाधनों के तहत उपयोग श्रेणी के तहत पुरस्कार जीता है। ये भी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से ये किसके द्वारा अवार्ड दिए जाते हैं, तो इंडियन बायो, biodiversity अवार्ड के पहल जो है पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा संयुक्त रूप से 2012 में जैव विविधता प्राधिकरण यानी नेशनल बायोडायवर्सिटी अथॉरिटी और संयुक्त राष्ट्र राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी शुरू की, की गई थी। ये जैव विविधता संरक्षण, जैविक संसाधनों के सतत उपयोग और शासन के लिए जमीनी स्तर से उत्कृष्ट मॉडलों को मान्यता और सम्मान देती है।
अब देखिए उनके बारे में जान लेते हैं कि यह पुरस्कार उन्हें क्यों मिला है। ओके, जैसे मैं K R A P A V I S कहने का मतलब कृषि एवं पारिस्थितिक विकास संस्थान। ओके, तो ने जल संचय संरचनाओं, पुनर्भरण कुओं और जल तालिकाओं को बहाल करने में समुदायों को समर्थन देने के लिए यह प्रतिष्ठित पुरस्कार जीता। इसने ओरन में स्थानीय किस्म के लाखों पेड़ लगाने में भी मदद की। तो ये फर्स्ट नंबर पर है, कौन है? कृषि एवं पारिस्थितिक विकास मंत्रालय को दिया गया है। साजी का योगदान, साजी को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है क्योंकि उन्होंने अपने खेत में लगभग 200 कंद फसलों जैसे ग्रेटर यम, एलिफेंट फुटियम, शकरकंद, चीनी आलू और कोलोकेसिया का संरक्षण किया है। उन्हें उनके योगदान के लिए 7 बार राज्य पुरस्कार भी मिल चुके हैं। थर्ड नंबर पर है के एन सी टी एस को क्यों सम्मानित किया गया है? कहने मतलब खोनोमा, खोनोमा प्राकृतिक संरक्षण और ट्रैगोपन अभ्यारण्य, ये नागालैंड में है और इसकी स्थापना जो की किया गया है 11 दिसंबर उन्नीस सौ अंठानवे को हुई थी। इस अभ्यारण्य के लिए इसे सम्मानित किया गया है क्योंकि ये खोनोमा क्षेत्र में जैव विविधता को बनाए रखने में मदद करता है और जिसमें कई स्थानीय, स्थानिक पौधों और जानवरों का निवास स्थान है। तो ये आपको पूरा आपको समझा दिया गया है कि, कि ये क्यों मनाया जाता है, कब मनाया जाता है, इसको मनाने का वजह क्या है और किनको किनको ये 2021 में अवार्ड मिला है। आपको ये सेशन कैसा लगा कमेंट्स में बताइएगा। Thank you so much for watching my video.